Hello everyone, welcome to CTC by Rakhi Chaubey. आज हम लोग MS WORD के नेक्स्ट सेशन डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन नंबर 51, 50 हम लोग कर चुके हैं पहले। You can detect spelling and grammar error by, अब क्या करना है, डिटेक्ट करना है स्पेलिंग एंड ग्रामर एरर को, तो किससे कर सकते हैं, press F seven. Correct option is D. How can you break the current column, जिस कॉलम पे आप अभी काम कर रहे हो उसको क्या करना है, आपको ब्रेक, ब्रेक करना है, तो कौन सा ऑप्शन सही है, प्रेस कंट्रोल शिफ्ट और एंटर। ये प्रेस करोगे आप कंट्रोल शिफ्ट के साथ एंटर, तो क्या होगा, कॉलम में ब्रेक आ जाएगा। How can you disable extended selection mode, जो भी आपका भी सिलेक्शन मोड है उसको डिसेबल करना है, तो क्या प्रेस करेंगे, एस। एस प्रेस करने से सिलेक्शन मोड जो भी है अभी वो डिसेबल हो जाएगा। Come to question number 54, to instruct Word to stop bulleting paragraph do any of the following except C. Word में अभी काम कर रहे हैं आप, क्या कर रहे हैं, इसमें बुलेट्स के फॉर्म में लिख रहे हैं आप। ये क्वेश्चन ये कह रहा है कि आप क्या ऐसा करोगे कि ये पैराग्राफ चलता ही रहेगा, कंटिन्यू नहीं रुकेगा, पैराग्राफ की फॉर्म में नहीं स्टार्ट होगा दोबारा। तो इसके लिए क्या आंसर है, अगर आप अंडू करते हो स्टैंडर्ड टूल बार से, अगर आप अंडू प्रेस करेंगे तो वापस से वो बुलेट्स फॉर्म में ही आएगा, पैराग्राफ फॉर्म में तो स्टार्ट होगा नहीं, इसलिए इसका करेक्ट आंसर क्या है, ऑप्शन बी। बाकी के जो ये तीन ऑप्शंस है ना, press the enter key twice, मतलब दो बार प्रेस करने से तो ये पैराग्राफ स्टार्ट हो जाएगा। इसके बाद बैक स्पेस करने से भी ये बुलेट्स हट जाएंगे और पैराग्राफ स्टार्ट हो जाएगा। और click the bullets button, formatting tool bar जो ऊपर होता है टॉप पे, इस पे से अगर बुलेट टूल से अनचेक कर देंगे तो भी यह पैराग्राफ पे स्टार्ट होगा। तो इसका करेक्ट ऑप्शन ये है। Move to question number 55, which of these tool bar allow changing of font and their size. Font और चेंज करना अपन को फॉन्ट और उसके साइज को, तो क्या होगा इसका सही answer, formatting. Formatting tool bar से आप क्या कर सकते हैं, फॉन्ट के, फॉन्ट को और उसके साइज को चेंज कर सकते हैं। Question number 56, to view header and footer you must switch to, क्या करना है आपको देखना है हेडर, हेडर एंड फुटर को कौन से मोड में आपको जाना होगा, तो सी प्रिंट लेआउट व्यू में भी दिख जाएगा और प्रिंट प्रीव्यू मोड में भी दिख जाएगा। So the correct answer is D, both B and C. Come to question number 57, Control plus C is used to, Control plus C, Control plus C use करते हैं किसके लिए, copy the selected text. Control plus Q is use to, Control plus Q क्यों यूज करते हैं, तो रिमूव करना है किसको, पैराग्राफ फॉर्मेटिंग को, इधर उसमें लाइन स्पेस हो और पैराग्राफ स्पेस हो। Option A is correct. Question number 59, background colour और effect applied on a document, क्या करना है, बैकग्राउंड कलर है और इफेक्ट अप्लाइड किया गया है डॉक्यूमेंट पे, वो विजिबल नहीं होगा, कौन से व्यू में, प्रिंट प्रीव्यू में। प्रिंट प्रीव्यू में क्या होगा, वो विजिबल नहीं होगा। Option D is correct.
Question number 60, shortcut control plus R is use to. Control plus R से क्या होगा? राइट अलाइन होगा सेलेक्टेड पैराग्राफ। जो भी पैराग्राफ आपने सेलेक्ट कर रखा है वो राइट अलाइन हो जाएगा, मतलब इधर की साइड वो शो होने लगेगा, आ जाएगा। When word question number 61, when Word flags a possible spelling or grammar error, it also changes the mark on the spelling and grammar status icon to a red cross. जब भी आप कोई मिस्टेक करते हो, स्पेलिंग मिस्टेक कर देते हो, तो एक तो क्या होता है उस वर्ड के नीचे ये रेड कलर की वेवी लाइन शो हो जाती है, और जो ग्रामर स्पेलिंग एंड ग्रामर का जो स्टेटस आइकन है वो भी रेड क्रॉस हो जाता है। So correct option is C. Now question number 62, which of the following is not a font style. क्या नहीं है? फॉन्ट स्टाइल नहीं है वो, तो कौन सा नहीं है? सुपरस्क्रिप्ट नहीं है, क्योंकि आपने देखा होगा फॉन्ट स्टाइल के अंदर क्या आता है, बोल्ड, इटैलिक, रेगुलर और बोल्ड इटैलिक, चार आते हैं, सुपरस्क्रिप्ट नहीं आता है। So correct option is D. Question number 63, the other, the other column hatch are inactive when you have selected three column. जब भी आप तीन कॉलम मान लीजिए सेलेक्ट करते हो तो बाकी के जो कॉलम्स होते हैं वो क्या होते हैं, इनएक्टिव होते हैं उस टाइम। तो उसको कैसे एक्टिव करोगे आप? तो जब भी आप कॉलम वाले सेक्शन में जाओगे तो वहाँ पे क्या होगा, इक्वल कॉलम विड्थ का एक ऑप्शन आता है, उसको आपको अनचेक करना है। जैसे इक्वल कॉलम विड्थ यहाँ पे लिखा हुआ एक बॉक्स बना है, तो इसको इसमें अगर टिक लगा हुआ है तो इसको क्या करना है, अनचेक करना है, मतलब इस मार्क को आपको हटाना है, रिमूव करना है मार्क को। तो so the correct option is D, ये इसका आंसर है। Question number 64, from where you can access save command. कहाँ से आप एसेस कर सकते हो किसको, सेव कमांड को। तो देखो से, सेव कहाँ होता है, जो पुराना वर्जन था वर्ड का उसमें कहाँ होता था, ऑफिस बटन होता था यहाँ पे, वहाँ पे मिलता था। अब जो लेटेस्ट है उसमें क्या है, फाइल के अंदर है सेव, सेव एज। तो इनमें क्या क्या ऑप्शन है देखिए, होम, इंसर्ट, रिव्यू, इन तीनों में से कहीं नहीं दिखता है सेव बटन। पहले होता था ऑफिस बटन पे और अब कहाँ होता है फाइल पे। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, none of the above. Question number 65, how can you remove tab stop marker from ruler. Ruler क्या होता है, वर्ड पे जैसे काम करते हैं, रूलर क्या होता है, इस पे मार्किंग होती है, बहुत सारे लाइंस होते हैं ऐसे ऐसे। तो रिमूव करना है आपको टैब स्टॉप मार्कर को। मान लीजिए यहाँ पे अभी हमारा टैब स्टॉप मार्कर, इसको रिमूव करना है, तो सिंपल सा इसको क्या करेंगे आप ड्रैग करके यहाँ पे ला के रख दीजिए, या फिर रूलर के इस साइड भी आप यहाँ से इसको ड्रैग कीजिए और इस साइड ला के ड्रॉप कर दीजिए, तो ये हट जाएगा यहाँ से। तो ड्रैग करके drag the tab stop marker out of the ruler, ruler से ड्रैग करके हटा सकते हो आप। Correct option is B.
Question number 66, control plus M is use to, control plus M क्यों यूज करते हैं? Control plus M is use to left indent. जैसे कोई भी हमने कंटेंट लिखा है इसको हमें, अ, लेफ्ट अलाइंड करना है तो कौन सा यूज करेंगे shortcut? Control plus M. D is correct, option D is correct. Which of the following is not available on the ruler of MS Word screen? MS Word screen के रूलर पे कौन सा अवेलेबल नहीं है? तो सी टैब स्टॉप होता है, लेफ्ट इंडेंट होता है, राइट इंडेंट होता है, ये जो सेंटर इंडेंट है ये क्या है? नहीं होता है। तो correct option is D. Now question number 68, in Word the default alignment for paragraph is. Word में डिफॉल्ट अलाइनमेंट क्या होता है पैराग्राफ का? जन-, जनरल सी बात है, अगर आप कुछ नहीं सेट करके रखे हो तो क्या आएगा? लेफ्ट अलाइंड आएगा। लेफ्ट अलाइंड और flush margin at the left edge और uneven edge at the right edge, ये क्या है इसका करेक्ट आंसर है A. Question number 69, in MS Word control plus S is use to save. Control plus S use करते हैं किसके लिए? सेव के लिए, जिसका करेक्ट आंसर है। Question number 70, control plus W is use to, control plus W क्यों यूज करते हैं? Save and close document, save भी कर देता है। जैसे आप अभी इस वर्ड पे काम कर रहे हो और कंट्रोल प्लस डब्ल्यू आपने प्रेस किया तो पहले ये सेव करेगा उसको, फिर उस डॉक्यूमेंट को क्लोज कर देगा। Now question number 71, the key F twelve opens a, की जो एफ ट्वेल्व है वो किसको ओपन करता है? सेव एज डायलॉग बॉक्स को। The key F twelve opens a save as dialog box. Option A is correct. Question number 72, control I is use to, control I क्यों यूज करते हैं? इटैलिक करने के लिए, ठीक है, option A is correct. Control plus S is use to, control plus S जो है वो क्यों यूज करते हैं? Save document with save name. Control plus S से सेव तो करते हैं ये तो पता है, बट जैसे मान लीजिए अभी इस फाइल पे मैं काम कर रही हूँ, अभी इस फाइल का नेम हमने रखा है एम एस डॉक। अगर हमने एम एस डॉक रखा है अभी इस फाइल का, तो कंट्रोल प्लस एस प्रेस करेंगे तो एम एस डॉक नेम से ही दोबारा वो फाइल सेव होगा, किसी और नेम से सेव नहीं होगा। So option B is correct. If you will be displaying और printing your document on another computer, you will want to make sure and select the dash option under the save tab. यदि आप डि-, जैसे सपोज कीजिए आप इस पे काम कर रहे हो, आपने जो जो फॉर्मेटिंग इस पे कर रखा है, मतलब टेक्स्ट की ये साइज मार्जिन जो सब कर रखा है, आप चाहते हो दूसरे सिस्टम पे प्रिंट निकालना और वहाँ पे भी यही सेम चीज़ वहाँ पे भी आए आपके प्रिंट में। ऐसा नहीं हो कि जो क्वेश्चन नंबर जैसे 74 है इस पेज पे आ रहा है, जब प्रिंट निकालने जा रहे हैं तो ये नेक्स्ट पेज पे चला जा रहा है। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, सी जब, जब भी हम इसको सेव करते हैं तो ऑप्शंस आता है एक एम्बेड फॉन्ट का, इसको आपको क्या करना है, चेक करना है।
ऑप्शन आता है एक सेव टैब के अंदर एम्बेड फ़ॉन्ट का, इसको आपको चेक कर दोगे तो क्या होगा, जहाँ अदर सिस्टम पे भी अगर आप प्रिंट निकालेंगे तो सेम इसी फॉन्ट में यही सारा फॉर्मेटिंग में आएगा। So correct option is A. Question number 75, control plus J is use to. Control plus J जो है वो काम आते हैं किसके, अलाइन जस्टिफाई। जैसे क्या हो गया, जस्टिफाई करने के काम आता है। जस्टिफाई जैसे कोई कंटेंट है वो मान लीजिए यहाँ से स्टार्ट हुआ, यहीं पे ख़त्म हो रहा है, एक लाइन यहाँ पे है, दूसरा वर्ड यहीं पे स्टॉप हो जा रहा है, तीसरा यहीं स्टॉप हो जा रहा है, तो आप अलाइन जस्टिफाई कर देंगे अपन तो क्या होगा, बिल्कुल इस एरिया के बीच ही सारे वर्ड आएंगे, इधर इधर नहीं होगा। ठीक है, डेट्स इट। ये हो गए 75 क्वेश्चंस। आप लोग कीजिए इसको, कोई भी कंफ्यूजन हो तो कमेंट कीजिए, पूछ सकते हैं आप कमेंट करके। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, तब तक आप इन सारे क्वेश्चंस को रिवाइज कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए। Okay, bye bye, see you in next class.